ओम नमो शिवाय दोस्तों, महाशिवरात्रि का पर्व हर वर्ष फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन माता पार्वती जी का और भगवान शिव का विवाह हुआ था। कुछ लोग कहते हैं कि इस दिन भगवान जी प्रकट हुए थे। जिस प्रकार करोड़ों सूर्यों की रोशनी होती है, ऐसे ही पूरा ब्रह्मांड प्रकाशित हो गया था। महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव की आराधना का पर्व है। इस दिन भगवान शिव की आराधना करने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं, भय पर विजय प्राप्त होती है। Mahashivratri Vrat कर, पूजा कर कथा भी अवश्य ही सुननी चाहिए। शिव पुराण में चित्रभानु की कथा मिलती है, जो एक शिकारी था। तो उसी की कथा आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। शिव पुराण की सबसे खास महत्वपूर्ण कथा जो महाशिवरात्रि पर अवश्य ही सुननी चाहिए। बहुत समय पहले चित्रभानु अपने परिवार का पेट भरने के लिए शिकार करता था। गरीब होने के चलते वह साहूकार के कर्ज लिया करता था, जिसको वह समय पर चुका नहीं पाता। अपना कर्ज वसूलने के लिए एक दिन साहूकार ने चित्रभानु को कैद कर लिया, जिसकी वजह से चित्रभानु भूखा प्यासा रहा। इसी बीच चित्रभानु ने भगवान शिव की आराधना की। चित्रभानु को पैसे व्यवस्थित करने के लिए साहूकार ने शाम को छोड़ दिया, जिसके बाद चित्रभानु जंगल में दर दर शिकार ढूँढने के लिए भटकता रहा। भटकते भटकते शाम से रात हो गई, लेकिन उसे शिकार नहीं मिला। पास में एक बेल का पेड़ था, जिस पर वह चढ़ गया। उस बेल के पेड़ के नीचे भगवान शिवलिंग थे। चित्रभानु की वजह से बेल पत्र टूट टूट कर शिवलिंग पर गिरते रहे। पूरा दिन भूखा प्यासा रहकर रात में अनजाने से ही सही, लेकिन चित्रभानु ने शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित कर दिए। रात के समय तालाब के पास एक गर्भवती हिरनी आई। चित्रभानु उस गर्भवती हिरनी को मारने वाला था। तभी गर्भिणी हिरनी ने उससे कहा, जल्दी ही मैं अपने बच्चे को जन्म देने वाली हूँ। मैं अपने बच्चे को जन्म देकर आपके पास वापस आऊँगी, तब आप मेरा शिकार कर लीजिए। गर्भवती हिरनी की बात सुनकर चित्रभानु ने उसे जाने दिया। इस तरह महाशिवरात्रि के प्रथम पहर भी बीत गया। इस तरह समाप्ति होते होते दूसरे पहर की पूजा का समय हुआ। चित्रभानु शिकार की तलाश कर ही रहा था कि तभी एक दूसरी हिरनी आई। हिरनी को देखते ही चित्रभानु शिकार के लिए तैयार हो गया। तभी हिरनी ने उसे कहा, वह अभी ऋतु से मुक्त होकर आई है और अपने पति की खोज कर रही है। हिरनी ने उससे वादा किया कि वह अपने पति से मिलकर शिकार के पास वापस लौट आएगी। चित्रभानु ने उसे भी जाने दिया। इस तरह आखिरी पहर भी बीत गया। चित्रभानु की वजह से वापस बेलपत्र शिवलिंग पर गिरे, जिसकी वजह से उसकी दूसरी पहर की पूजा भी हो गई। कुछ समय बाद वहां पर तीसरी हिरनी अपने बच्चों के साथ आई। चित्रभानु फिर से हिरनी के शिकार के लिए तैयार हो गया। हिरनी ने कहा, वह इन बच्चों को इनके पिता के पास छोड़कर वापस आएगी। हिरनी की बात सुनकर चित्रभानु ने उसे भी छोड़ दिया। इस तरह चित्रभानु ने पूरा दिन उपवास रखा, रात्रि जागरण किया। चित्रभानु अपने कर्ज और परिवार की चिंता में डूबा हुआ था। तभी वहां पर एक हिरण आया। हिरण ने चित्रभानु को देखते हुए कहा कि अगर तुमने तीन हिरणियों को और उनके बच्चों को मार दिया है तब मुझे भी मार सकते हो। अगर तुमने उनको छोड़ दिया है तो मुझे भी छोड़ दो, मैं अपने पूरे परिवार के साथ यहाँ वापस आ जाऊंगा। चित्रभानु ने हिरण को घटित घटना बताई। तब हिरण ने जवाब दिया कि वह तीनों हिरणियाँ उसकी पत्नियां हैं। अगर तुमने उन मुझे मार दिया तो उन तीनों हिरणियों को अपना वादा पूरा नहीं कर पाएंगी। मेरा विश्वास करो, मैं अपने पूरे परिवार के साथ तुम्हारे पास जल्दी ही वापस लौट आऊँगा। इस तरह चित्रभानु के हाथ से दोबारा से कुछ जल की बूंदें और बेलपत्र भगवान शिवलिंग पर दोबारा से गिर गए। फिर और इस तरह से उसकी तीसरे पहर की पूजा भी संपन्न हो गई। हिरन की बात सुनकर चित्रभानु ने उसे भी जाने दिया। इस तरह चित्रभानु का हृदय परिवर्तन हो गया, उसका मन पवित्र हो गया। रात पर चित्रभानु ने भगवान शिव की आराधना की थी। अनजाने में ही उसने बेलपत्र और जल भगवान शिव को अर्पित किया, जिसकी वजह से भगवान शिव उससे प्रसन्न हो गए। कुछ देर बाद हिरण अपने पूरे परिवार के साथ चित्रभानु के पास पहुंच गया। हिरण और उसके परिवार को देखकर चित्रभानु बहुत खुश हुआ। उसने हिरण के पूरे परिवार को जीवन दान देने का वचन दिया। इस तरह चित्रभानु को भी मोक्ष की प्राप्ति हुई। मरने के बाद उसे शिवलोक में जगह मिली। अनजाने में ही व्रत पूजा का इतना अधिक महत्व है, तो अगर हम सच्चे मन से और सोच समझ के पूजा करते हैं तो कितना फल होगा। इस प्रकार मित्रों, महाशिवरात्रि वाले दिन व्रत अवश्य रखें। भगवान को जल, बेल पत्र जितना भी थोड़ा या ज़्यादा आपके पास सामान है वह भगवान को जरूर अर्पित करें। पूरा दिन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें या कोई भी भगवान शिव का जो भी मंत्र आपको कंठस्थ है वह आप जाप कर सकते हैं। और इस कहानी को अवश्य ही सुने। इस कहानी को कहते सुनते हुंकारा भरते सभी को भगवान शिव पूरा आशीर्वाद देते हैं, पूरी बाधाएं दूर करते हैं, जीवन को सुखों से भर देते हैं। अगर आपको भी महाशिवरात्रि की यह कथा अच्छी लगी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।